नमस्कार दोस्तों, obtuse S पे आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CUET MA Economics में मैथमेटिक्स के पोर्शन में पूछे जाने कुछ पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपके सामने डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो भी लोग चैनल पर नए हो या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, प्लीज़ हमारे मोटिवेशन के लिए चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन हमें इसी तरीके से नए नए वीडियोज़ लाने के लिए प्रेरित करता रहता है। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन बोलता है कि द वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट, एक मैट्रिक्स आपको थ्री क्रॉस थ्री की दी गई है, A zero B zero B zero B zero C is equal to. Mathematics जिसका बैकग्राउंड है उनके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, लेकिन नॉन मैथमेटिकल बैकग्राउंड के लोगों के लिए क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है। तो कैसे डिटर्मिनेंट सॉल्व करते हैं ये हम जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। जिन लोगों ने भी CUET MA Economics का फॉर्म भरा है और अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, उन्हें एक ऑर्डर्ड वे में तैयारी करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो अगर अभी तक आपने ऑर्डर्ड वे में तैयारी नहीं शुरू की है तो आप हमारी इस टॉपर्स टॉपर्स बैच को ज्वाइन करके यहाँ से अपनी तैयारी को बूस्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको लाइव एंड रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलते हैं, test series, revision classes, doubt classes और मैराथन क्लासेस मिलती हैं, जो कि आपको बहुत ही रीजनेबल प्राइस 2499 में आपको दिया जाता है। यहाँ पर आपको जो कंटेंट मिलता है वो द बेस्ट कंटेंट होता है। इसका जो है प्रूफ हमारे सामने ये है, हमारे पास्ट ईयर्स के रिजल्ट्स जो हैं वो बहुत ही बेहतरीन रहे हैं। तो आपको अभी बहुत सारी कोचिंग्स में इससे हो सकता है 100-200 रुपये कम में भी ऑफ़र मिल रहा हो। तो एक बार कोचिंग ऑप्ट करने से पहले आप कंपेयर ज़रूर करिएगा रिजल्ट्स को प्रीवियस ईयर, उसके बाद जो आपको बेस्ट लगे आप उस पर आइएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसी में आइए, लेकिन मैं ये ज़रूर कह रहा हूँ कि आप कंपेयर करके आइए, जिससे आप अच्छा कंटेंट पाएँ। मैथमेटिक्स मेरे द्वारा डील किया जाता है और मैम आपको इकोनॉमिक्स पढ़ाती हैं, जिनका रिजल्ट्स सब कुछ बोलता है। तो अगर आप बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कॉल करिए और तुरंत बैच ज्वाइन करिए। वहाँ पर अभी मैथ मैथमेटिक्स में स्टैटिस्टिक का एंड चल रहा है, स्टैटिस्टिक ख़त्म होने वाली है। उसके बाद अब जो बैचेस ज्वाइन होंगी उनको सेट थियरी और मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट शुरू किया जाएगा। पूरी मैथ कवर की जाएगी, कोई भी चीज़ आपको छोड़ी नहीं जाएगी। तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन करिए और बूस्ट करिए अपनी तैयारी को, अच्छी यूनिवर्सिटी में जाइए। तो enough this chit chat and now we are going to see the question. हमारे सामने ये क्वेश्चन है। अब जो लोग मैथमेटिकल बैकग्राउंड के उनके लिए बहुत ही आसान है, लेकिन नॉन मैथमेटिकल बैकग्राउंड के लिए लोगों के लिए जब भी आप इस तरह का डिटर्मिनेंट देखिए आपको कैसे सॉल्व करना है, आप ऊपर की रो को ध्यान से देखिएगा और सबसे पहले जो पहला टर्म है वो लिखिएगा। तो मैंने पहला टर्म लिख दिया ए, फिर आप लगाइएगा ब्रैकेट। ए लिखने के साथ आप ए वाली रो और कॉलम को ऐसे करिएगा क्लोज, आपने कर दिया क्लोज। फिर जो आपको चार एलिमेंट्स दिख रहे हैं उनमें आपस में इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई आप करेंगे, b into C zero into zero, तो क्या हो जाएगा b इंटू सी माइनस का साइन लगाएंगे, फिर ज़ीरो इंटू ज़ीरो ज़ीरो आएगा, क्लोज द ब्रैकेट, इतना हो गया। फिर आप ये बीच वाली रो को इस तरह से आप कट कीजिएगा, फिर आपको यहाँ पे चार एलिमेंट दिखाई देंगे। तो यानी पहले जब आपने लिखा था तो क्या लिखा था आपने, ए इंटू B into C minus zero. फिर क्या करेंगे, आप बीच वाला एलिमेंट लिखेंगे, बीच में ज़ीरो है माइनस ज़ीरो, लेकिन बीच में लिखते वक्त आपका यहाँ पे एक माइनस आता है और ब्रैकेट में कोई भी टर्म आए, चूंकि ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये मायने नहीं रखता, ये ज़ीरो ही हो जाएगा। फिर आप क्या करेंगे, तीसरा टर्म आप बी देख रहे हैं, प्लस बी लिखिए, फिर इसको ऐसे रो कॉलम बंद करिए, क्रॉस मल्टीप्लाई ये, ये क्या आया ज़ीरो, फिर माइनस का सिंबल और क्रॉस मल्टीप्लाई ये, ये क्या आया बी स्क्वायर। अब आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करिए, क्या बनेगा आपका ए बी सी और ये यहाँ से माइनस बी क्यूब। देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही है, तो आपका डी ऑप्शन सही है। इसी तरीके से आप डिटर्मिनेंट की और प्रॉपर्टीज़ और कैसे आसानी से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ये सब अगर आपको सीखना हो तो हमारी बैच जरूर ज्वाइन करिएगा जो चल रही है, जल्दी से जल्दी ज्वाइन करिए कि देर ना हो जाए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए रखिए। धन्यवाद।